आज हम oreo milk shake बनाएंगे। उसके लिए हमने एक oreo का दस रुपये वाला पैकेट लिया है और उसमें से अंदर से हमने क्रीम निकाल दिया, तोड़ तोड़ कर हम मिक्सी में डाल दिए हैं। इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने पर ये पूरा पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। अब हम एक पैकेट को पहले से ही फ्रीजर में रख दिए थे तो बिल्कुल आइस बन गया है। उसको हम मिक्सी में अलग से पीस लेंगे। तो थोड़ा पाउडर ऊपर डालने के लिए बचा के रख लें, बाकी का इसमें डाल दें। एक पैकेट में तीन ग्लास करीब बन जाएगा, तो हम उतने ही उसमें चीनी डालेंगे। एक ग्लास में डेढ़ चम्मच के हिसाब से तीन ग्लास का हुआ तीन
चार स्पून, आप पाँच स्पून तक इसमें शुगर डाल सकते हैं।
पास डार्क चॉकलेट या चॉकलेट का सिरप हो तो वो भी थोड़ा डाल सकते हैं। अब ग्लास में हम लिक्विड चॉकलेट सिरप से जो हमने हर्षी का ले रखा है उससे देखिए लाइन बना ले रहे हैं, जिससे कि जब हम ये शेक बनाएंगे तो बहुत ही यमी दिखेगा और सुंदर भी लगेगा। वेरी ब्यूटीफुल हम ये आइसिंग कर रहे हैं, आप देख रहे हैं ग्लास में। दोनों ही ग्लास हम पहले ये चॉकलेट लिक्विड वाली से सजा लिए हैं। फिर उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा चॉकलेट सिरप डाल देंगे और दूध डाल देंगे। दूध डालने के बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने मिक्सी में पीसकर ठंडा वाला दूध oreo के साथ पीसा है। अब वो डालने के बाद ये पूरा फुल उसी से भरना है, साथ में ऊपर से डालना है आपको चॉकलेट पाउडर, या आप कोई भी चॉकलेट हो तो क्रश कर, कर सकते हैं। पहले उसको फ्रीजर में रख लें जिससे कि आराम से डाल सकते हैं। वो भी नहीं चाहिए तो आप ये लिक्विड वाली चॉकलेट को ऊपर से घुमा सकते हैं और साथ में oreo बिस्किट का पाउडर डाल सकते हैं। वो अभी हम दिखाने वाले हैं किस तरीके से हम इस गिलास को सजाएंगे, जो देखने में खूबसूरत लगेगा और खाने पीने में तो बस कुछ कहने ही नहीं। आप स्ट्रॉ से पीते जाएं और स्पून से खाते जाएं आइसक्रीम को। खाने में इतना मज़ा आएगा, मैं आपको क्या बताऊं। ये आइसक्रीम oreo वाली पीसते समय आप थोड़ा सा वेनिला एसेंस भी डालना चाहें डाल सकते हैं। बिल्कुल होटलों में मिलने वाला शेक आप अपने घर में ही बनाएं और इसका एंजॉय करें। हम ऊपर हर्षी सिरप से इसको कोई भी डिज़ाइन में सजा देंगे। हम राउंड राउंड करके थोड़ा आगे पीछे इसमें डाल दिए हैं। आप कोई भी डिज़ाइन में आप इसको सजा सकते हैं। फिर इसके ऊपर आप मन चाहे जो पाउडर का रख दीजिए ऊपर से, तो बहुत ही यमी और देखने में खूबसूरत लगेगा। पाउडर वही है जो हमने oreo बिस्किट को पीस कर बनाया था, हमने थोड़ा सा बचा लिया था ऊपर से डालने के लिए। और अब हमने जो चॉकलेट की बिस्किट के बीच में जो सैंडविच बना रहता है, जो क्रीम रहती है, उसको भी अलग से निकाला था थोड़ा सा, वो क्रीम भी डाल दिया और एक एक बिस्किट लगाकर हमने सजा दिया है। बोलिए कैसा रहा oreo milk shake. Video ज़रा भी अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन दबाकर ऑल पर क्लिक कीजिए। Bye bye, take care, have a nice day.